Hello students, this video is for class one Hindi by Jeevan preet Kaur. So हम लोग इस वीडियो में लेसन टू को पढ़ने जा रहे हैं। लेसन टू का नाम है आमंत्रित शब्द। दो वर्णों के आमंत्रित शब्द। हम लोग दो शब्द को, दो वर्णों को मिला रहे हैं और उन शब्द को पढ़ेंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि पहले वाले चित्र में घर बना है तो हम उसे पढ़ेंगे घर घर। इसी तरह दूसरे वाले चित्र में फल के चित्र बने हुए हैं तो हम उन्हें पढ़ेंगे फल फल। फिर हम पढ़ेंगे रथ रथ। फिर हम पढ़ेंगे बस बस। उसके नीचे आप देख सकते हैं जग का चित्र बना है तो हम लोग पढ़ेंगे जग जग। फिर है नल नल। फिर है हल हल। फिर धन धन। आप लोग ध्यान दीजिएगा, ध ध न धन। फिर है न थ नथ, न थ नथ। अब दूसरे वाले में लिखा है बोल बोल कर पढ़िए। अब हम पढ़ेंगे बोल बोल कर पढ़िए। अब मैं आपको वर्ड बोल रही हूँ, आप लोग इसको मेरे पीछे दोहराएंगे। क ल कल, क ल कल, च ल चल, च ल चल, ब ल बल, ब ल बल, त ल तल, त ल तल, त न तन, त न तन, म न मन, म न मन, व न वन, व न वन, ज न जन, ज न जन, ग न गन, ग न गन, क र कर, क र कर, व र वर, व र वर, प र पर, प और र पर, म त मत, म और त मत, छ त छत, छ और त छत, प थ पथ, ह ट हठ, म ट मठ, म और टा की मात्रा मठ, व ट वट, व ट वट, अ ब अब, ज ब जब, स ब सब, त भ तब, क भ कब, र ब रब, द स दस, न स नस, र स रस। ये शब्द शब्द जो हैं वो बिना मात्रा वाले हैं, तो आप लोग इन्हें अपनी कॉपी में प्रयास कीजिएगा बिना देखे लिखने की।
अब हम लोग नीचे एक कविता लिखी है, अब हम लोग उसे समझेंगे। यश चल, अब घर चल, हट मत कर, रस चख, यह फल चख, छत पर मत चढ़, दस तक पढ़, सब सच सच कहे। तो अब इस कविता में हम लोग देख रहे हैं कि एक यश नाम का बच्चा है। आप एक चित्र में देखिए, उसकी बहन और यश दोनों हैं। उसकी बहन यश से कह रही है, यश अब चल, अब घर चले। अब घर चल का मतलब है अब घर चल, हट मत कर, रस चख, जिद मत कर और रस को चख। अब वो यश की बहन उसको कह रही है कि अब हमें घर चलना है, जिद मत करो और रस को चखो और घर चलो। ये फल चख छत पर मत चढ़। वो कह रही है कि ये फल को चखो और छत पर मत जाओ अब। दस तक पढ़ सब सच सच कह। तो अब वो कह रही है कि दस तक पढ़ो। आप देख सकते हैं चित्र में एक से लेकर दस तक गिनती लिखी है। तो वो यश की बहन कह रही है कि तुम दस तक पढ़ो और सब सच सच कहो। तो इस कविता में उसकी बहन यश से बात करके उसे समझा रही है कि अब घर चल, जिद मत कर, ये फल को चख, छत पर मत जा और अब दस तक पढ़कर सब सच सच कह। बच्चों, अब ये कविता आप लोग इसे पढ़ेंगे और अच्छे से समझेंगे। ठीक है बच्चों? Thank you.